में राम कथा का एक नया चलन शुरू किया। और मैं ये बात इसलिए आज आपको कह रहा हूं क्योंकि अपने अपने राम जब आपने शुरू करा और पूरे देश भर में उस भ्रमण करा, और शायद उस समय आपको किसी ने ये भी कहा होगा, अरे भाई अभी राम का नाम क्यों ले रहे हो, कहीं काम ना बिगड़ जाए तुम्हारा।
नहीं, लोगों ने ये भी कहा कि अच्छे खासे कवि हो, नंबर वन के कवि हो, सबसे ज्यादा मार्केट है और धर्म और अध्यात्म पे बोलोगे तो ये जो यूथ आइकन का टैग है ये हट जाएगा। लेकिन मैंने कहा कि मैं जिस आइकन पे बोलने जा रहा हूं सारे टैग उसी में समाते हैं जो राम नाम है।
जी,
तो ये तो नाम ही ऐसा है, रमे तीति रामा, जो रमण करता है वो राम है। और हम तो यहाँ, मैं तीस पैंतीस वर्ष से आ रहा हूँ, जब वो
और कभी चप्पल नहीं डाली आपने यहाँ पर
हाँ, अवांछित पत्थर यहाँ उगे हुए थे पाँच सौ साल पहले, कुछ आता था ही लगा गए थे, वो पत्थर भी मैंने देखे थे। उस समय गुस्सा आता था। फिर जब उसकी सफाई हो गई, जैसा अटल जी ने कहा था, कार सेवक आएंगे भजन करेंगे। अब भजन बैठे बैठे तो खड़े खड़े तो होता नहीं है, तो बैठेंगे। तो फिर जब टेंट में रामलला थे तो गुस्सा आता था, ग्लानि होती थी, यार बताइए, इतने इतने हजारों वर्षों से लोगों के मन प्राण में बसने वाली चेतना और राजनीतिक कारणों से इतने अपमान में, और आज अयोध्या की सड़कों पर जो नृत्य चल रहा है, मुझे लग रहा है कि भगवान जब चौदह साल बाद लौटे होंगे तब भी शायद यही जादू रहा होगा, इस ऐसा ही जैसा आज चल रहा है अयोध्या की सड़कों पर।
जी। तो जब आप ये, जब आपने ये दृश्य देखा तो मन का भाव क्या था?
मन का भाव मेरे ये था कि सीता के रघुनाथ लखन के भैया सुख के धाम मिलेंगे, सीता के रघुनाथ लखन के भैया सुख के धाम मिलेंगे, सीता के।
तालियों के साथ साथ दीजिए।
जब तक सब नहीं गाओगे मैं यही गाऊंगा, सीता के रघुनाथ लखन के भैया सुख के धाम मिलेंगे, आ जाओ सब चले आओ सब, आ जाओ सब चले आओ, इस जगह सभी को अपने अपने राम मिलेंगे, राम मिलेंगे, राम मिलेंगे, राम मिलेंगे, राम मिलेंगे।
राम मिलेंगे, मिलेंगे, राम मिलेंगे,
गाइए, राम मिलेंगे, राम मिलेंगे, राम मिलेंगे, राम मिलेंगे, तुझको तेरे राम मिलेंगे, मुझको मेरे।
राम मिलेंगे, राम मिलेंगे, राम मिलेंगे, राम मिलेंगे। बोल सियावर रामचंद्र भगवान
जय। तुलसी के राम हैं, केवट के राम हैं, शबरी के राम हैं। मैं आपसे पूछता हूं कुमार भाई, आपके राम कौन से हैं?
मेरे राम मानवता की खुली आंख के सबसे सुंदर सपने राम, मानवता की खुली आंख के सबसे सुंदर सपने। गाओ। मानवता की खुली आंख के सबसे सुंदर सपने राम, जिव्यावाणी अर्थवती हो गई लगी जब जपने राम, जिव्यावाणी अर्थवती हो गई लगी जब जपने राम। मात पिता गुरु जन परिजन ने अपने अपने देखे थे, मात पिता गुरु जन परिजन ने अपने अपने देखे थे, दुनिया भर ने, दुनिया भर ने, दुनिया भर ने देखे अपने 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 राम, अपने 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 अपने
तालियों के साथ साथ दीजिए। अपने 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 राम।
मंगल भवन या मंगल
हारी,
द्रवहु सुदशरथ
अजर बिहारी, भवन मंगल हारी,
मंगल हाथ उठा के द्रवहु सुदशरथ
अजर बिहारी,
अपने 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 अपने
अपने अपने अपने राम।
बोल सियावर रामचंद्र
चंद्र की जय।
चलिए अब, अब राम से थोड़ा, राम, राम नीति से थोड़ा राजनीति की तरफ भी आते हैं।
कहाँ ऐसा विषय लिया है अमिश जी?
अब लाना तो पड़ेगा ही, क्या करें, पब्लिक भी चाहती है आपको सुनना।
आ,
आपने पांच साल पहले एक साक्षात्कार किया था मेरे साथ, अब हाँ अभी भी लोग मुझसे कई बार पूछते हैं, तो मैं उन सब चीजों पर भी आऊंगा।
बड़ा लोकप्रिय हुआ भाई।
लेकिन ऐसा क्यों है कि ये कहा जाता है कि नरेंद्र मोदी, बीजेपी, आरएसएस इसका क्रेडिट लेने की कोशिश कर रही है, राम तो सबके हैं।
अच्छा देखो, एक बात बताओ मुझे, स्टेडियम में जब इंडिया की टीम खेल रही होती है तो ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं, देखने आते हैं दो लाख।
जी। जी। बिल्कुल, जी।
जब लास्ट बॉल पे छक्का मार के इंडिया का खिलाड़ी जिताता है तो वहां खड़ा हुआ हर नागरिक सेल्फी लेके अपना फोटो लगाता है कि मैं भी खड़ा हुआ था वहां पर।
जी जी।
तो अगर
जी जी।
तो अगर किसी खिलाड़ी के टाइम में वर्ल्ड कप फाइनल जीत गए तो वो खिलाड़ी बल्ला नहीं लहराएगा कि देखो मैंने जिता दिया, मैंने जिता दिया।
जी।
अब उस बल्ले की चपेट में आ जाओगे तुम तो चोट भी लगेगी और गाली भी खाओगे, क्या फायदा है।
नहीं, सिर्फ बल्ले की चपेट में नहीं आ रहे, ये जो बल, जो जितवा रहा है और जो जीत रहा है, क्योंकि इंडिया जीत रहा है, तो सवाल कर रहे हैं कि अब एक मंत्री ने तो बोल दिया, कांग्रेस के नेता भी हैं, वो मंत्री भी हैं कर्नाटक के, कि डॉल रखी हुई थी, मूर्तियां तो थी नहीं, ये
डॉल क्या होती है?
गुड़िया गुड़िया रखी हुई थी रामलला की मूर्ति।
कांग्रेस को, कांग्रेस को गुड़िया से बहुत प्यार है, गुड़िया गुड़िया गुड़िया। <coughs> ये कोई बात हुई भला, ऐसे खराब बात है, अच्छी बात नहीं है।
जी।
देखो क्या है कि इस सारी टिप्पणी पे मैं आपके चक्र में फंसूंगा नहीं।
जी नहीं, हमको फंसाने के लिए थोड़ी पूछ रहे हैं हम आपको।
मैं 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 दो दिन मैं अभी जब मैं लैंड किया तो मैं लैंड करते मैं रोया।
जी।
ऐसा कुछ खास बात नहीं थी, मैं आया हूं बस इतना ही तो था, पर मुझसे रहा नहीं गया।
जी।
मुझे लगा कि दिन है और मैं उतरा और मैंने अभी तो ताजा ताजा एयरपोर्ट बना है, तो वहां क्या भगवान के चरण होंगे, फिर भी मैंने अपना माथा पृथ्वी पर रख दिया, मैं लेट गया।
जी, शीश नवा दिया।
हाँ, मुझे लगा कि आज बड़े दिन में आया हूं, ये तो बहुत साढ़े पांच सौ साल इसी सरयू ने लाल पानी देखा है, रक्त देखा है। वो किसके लिए गए? वो सिर्फ ये चाहते थे कि जिस एक परमात्मा के नाम पर उनकी सुबह होती है, राम राम भैया राम राम, बच्चा पैदा होता है कान में बुआ कहती है राम, जाता है पूरा गांव कहता है राम का नाम सत्य है। ये जो विरोध कर रहे हैं ये भी जब जाएंगे तब भी गांव कहेगा राम का नाम सत्य है, पर ये तब सुन नहीं पाएंगे, इनका दुर्भाग्य होगा, तब सुन नहीं पाएंगे।
जी। जी।
तो मेरा कहना यह है कि एक पंक्ति गोस्वामी जी ने उन सब के बारे में लिख दी है, दो पंक्तियां।
जी।
एक तो वो जो टिप्पणियां कर रहे हैं और जो अभी भी नहीं समझ पा रहे, वो अर्धाली ये है, जाको प्रभु दारुण दुख देई, ताकि मति पहले हर लई, पहले हर लई। दिनकर जी ने इसका अनुवाद किया।
जी।
जब नाश मनुज पर छाता है
पहले विवेक मर जाता।
पहले विवेक मर जाता है। एक तो ये, हमको दो महीने पहले फोन आया कि कुमार विश्वास जी 21-22 तारीख लिख लीजिए, अयोध्या में आ, ये समारोह है और आपको रहना है, जो कुछ दो चार हजार लोग रहेंगे। मुझे तो अंदाजा भी नहीं था, मैं बड़ा प्रसन्न हुआ। तब से मैं इसे गूंगे के गुड़ की तरह अंदर अंदर छुपाए छुपाए अपना काम करता फिरता रहा कि मैं जाऊंगा मैं जाऊंगा।
जी।